अध्याय 18 उत्पादन कैसे होता है बच्चों हम अपने दैनिक जीवन में बहुत से वस्तों का उप्योग करते हैं इन में से कुछ वस्तों हमारी जरूरी आवशक्ता की होती है जैसे हम भोजन के लिए कई प्रकार के अनाजों का प्रियोग करते हैं हम बस्तों का प्रियोग करते हैं और बिमारी के समय हम बहुत से दवाओं का प्रियोग करते हैं इसे तरह हम बहुत से वस्तों का प्रियोग अपनी सुक्सुविधा के लिए भी करते हैं जैसे हम टीवी का उप्योग करते हैं एसे का उप्योग करते हैं और कार का उप्योग भ कई उद्योगों और कलकारखालों में होता है किसे भी वस्तू के उद्पादन के लिए कुछ साधनों की आवशक्ता होती है ये साधन है भूमी, श्रम, पूंजी और उद्धमिता यानि की साहस ये उद्पादन के ऐसे साधन है जिनमें से किसी एक क्या भाव में भी उद्पादन संभव नहीं हो सकता और उद्पादन के साधन, ऐसे साधन है जो किसी भी शहर के विकास के लिए महतुपूर होते है तो आईए देखते हैं, रायपूर शहर के विकास में उत्पादन के इन साधनों का क्या योगदान रहा है बच्चों किसी भी शहर के विकास में उद्योगों का महतुपूर्ण योगदान होता है बात अगर हम रायपूर शहर के करें तो यहां भी बहुत सारे उद्योग स्थापित है उर्ला, भनपूरी और सिल्तरा रायपूर के ऐसे छेत्र हैं जहां बड़ी मात्रा में लोह उद्योगों के इस्थापना हुई है और इस कारण ये छेत्र और द्योगित छेत्र के रूप में तबदिल हो गए है बच्चो, क्या आपने कभी सोचा है कि रायपूर में इन उद्योगों की इस्थापना कैसे संभव हो पाई है 36 गड़ में दली राज़रा और बचेली की रंदुल जैसे कई स्थान है जहां पर लोग ऐस्की की खदाने हैं इन खदानों से लोहा उद्योगों को कच्चा माल आसानी से मिल जाता है इसे तरह रायपूर के बैकूंट में बिलाई के जामुल छेत्र में और बलोदा बजार के रवान, हिर्मी और रावन छेत्रों में सिमेंट के लिए आवश्यक पत्त्रों की उपलब्धता है यही कारण है कि इन इस्थानों पर सिमेंट सायंत्र लगाए गया है जिससे वहा के लोगों को रोजगार भी मिल रहा है बिल्कुल ऐसे ही रायपूर में बिजली सायंत्रों की भी इस्थापना हुई है बिजली सयंत्रों के लिए कोईले को कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है और 36 गड़ में कोईले की कई खदाने हैं जो इन बिजली सयंत्रों को कच्चे माल के रूप में कोईला प्रदान करती है रायपूर एक बढ़ता शहर रायपूर 36 गड़ राज्य की राजधानी और रायपूर जिले का मुख्याला है सन 2000 में 36 गड़ के एक अलग राज्य बनने के बाद से यह 36 गड़ की राजधानी है इसके बाद रायपूर तेजी से बढ़ा और सन 2011 में भारत के महानगरों में शामिल हो गया राज्य के विभिन भागों में खनिजभंडार और वन संसाधनों की मौजूदगी ने इस शहर में अध्योगिक विकास को बढ़ावा दिया है रायपूर शहर और उसके आसपास के इलाकों में स्टील और सिमेंट का उत्पादन करने वाले कई महात्वपूण उद्योग है रायपूर न केवल बिजली और स्टील का छेत्रे केंद्र है बलकि भारत के बड़े बाजारों में भी एक है 36 गड़ का विशाल वन छेत्र रायपूर को वन उपज का एक प्रमुख व्यापार केंद्र भी बनाता है रायपूर भारत के मध्यपूर्व छेत्र के एक महात्वपूर्ण व्यवसाईक केंद्र के रूप में विक्सित हो चुका है शहर का थोक वैपार 36 गड़ राज के विभिन हिस्तों की जरूरतों के साथ इससे सटे पश्चिमी ओडिशा के जिलों की जरूरतों को भी पूरा करता है